Hello everyone, last lecture के अंदर हमने नेटवर्क डिवाइसेस के बारे में पढ़ा था, जिसमें इंटरनेट के लिए यूज होने वाले डिवाइसेस थे, राउटर, स्विचेस और भी बहुत सारे डिवाइसेस थे। एक डिवाइस हमारा रह गया था जिसका नाम है जी केबल। तो वो भी एक नेटवर्क डिवाइसेस में आता है because that is also a shared media, cable. और केबल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है नेटवर्क में। हम सारा काम अपना वाईफाई के ऊपर नहीं कर सकते, तो इसलिए केबल सबसे इंपॉर्टेंट शेयर्ड मीडिया है। अब Cables के अंदर, नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर हमारे पास बेसिकली तीन तरह की Cables आती हैं। एक आती है हमारी फाइबर ऑप्टिक्स, उसके बाद आती है हमारी twisted pair cable, और इंटरनेट के अंदर हम यूज करते हैं coaxial cable, coaxial cable. अब अगर हम पहले स्पीड की बात करें कि Fiber optics Cable की जो स्पीड है वो कहां से जा सकती है और कितनी कर सकती है। फ्रेंड्स, हम 10 एमबीपीएस से लेके 100 एमबीपीएस, 1000 एमबीपीएस तक फाइबर Cables को लेके जा सकते हैं, और इसके अलावा आप इसको 200 जीबीपीएस तक भी लेके जा सकते हो। ये हमारे नेटवर्क के ऊपर डिपेंड है कि आप इसको कहां पे यूज कर रहे हो। जैसे सबमरीन के अंदर अगर हम Cables की बात करें तो पता नहीं कितने जीबी पर सेकेंड्स डेटा इसके अंदर ट्रांसफर करते हैं हम। तो Fiber optics Cable हमारी बहुत फास्ट केबल है। अगर मैं इसकी बैंडविड्थ की बात करूं तो अप टू 4700 मेगाहर्ट्ज तक ये केबल काम करती है। Similarly twisted pair is also 4700 megahertz तक जाती है ये, ठीक है। लेकिन twisted pair cable हमारी मैक्सिमम 10 जीबी पर सेकेंड तक जाती है। 10 जीबी पर सेकेंड, क्योंकि बेस्ड ऑन स्विच्ड नेटवर्क। अब स्विच के अंदर आप Ethernet 10 एमबी वाला पोर्ट यूज करो या फास्ट Ethernet आपका, अ, 100 एमबी वाला पोर्ट यूज करो, गीगा Ethernet वाला 1000 एमबी यूज करो, या 10 गीगा वाला आपका 10000 एमबी, 10000 एमबी मतलब 10 जीबी पर सेकेंड। तो twisted pair cable maximum speed हमारी 10 जीबी पी एस तक जाती है। इसके अलावा, अलावा हम अगर coaxial cable की बात करें, जो coaxial cable है ये मैक्सिमम 750 मेगाहर्ट्ज के ऊपर चलती है। और इसको अगर देखा जाए coaxial cable को, तो ये बेसिकली जो टेलीविजन नेटवर्क होता है हमारा वहां पे यूज होती है, और ये 10 एमबीपीएस तक अपना डेटा कैरी करती है। अब twisted pair cable को हम इंटरनेट के लिए अपने कंपनी में भी यूज करते हैं, लैन के लिए। तो जो twisted pair cable है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होती है। इसको हम बोलते हैं straight cable and cross cable. Straight cable हमारी होती है जी डिफरेंट डिवाइसेस को कंपनी में जोड़ने के लिए, और cross cable होती है हमारी सेम डिवाइसेस को आपस में जोड़ने के लिए।
डिफरेंट डिवाइसेस लाइक लाइक मान लो आपने राउटर से स्विच जोड़ दिया, स्विच से पीसी जोड़ दिया, पीसी के साथ आपने हब जोड़ लिया, जो भी डिफरेंट डिवाइस होंगे वो Straight cable से जुड़ते हैं। अगर पीसी टू पीसी आपने जोड़ लिया, स्विच टू स्विच आपने जोड़ लिया और इसके अलावा राउटर टू राउटर जोड़ लिया तो वो cross cable है। और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन ने एक पैटर्न दिया है हमें कि twisted pair cable में ना आठ Cables होती हैं, जिसका सिंटेक्स कुछ ऐसे है, orange white, orange, green white, blue, blue white, green, brown white, brown. अगर दोनों एंड से हम सेम कोडिंग कर दें, जैसे इधर ऑरेंज वाइट है तो orange white, orange green white, blue blue white, green brown white, brown, तो ऐसी केबल को बोलते हैं जी Straight cable. अगर एक साइड पे मैं सेम कोडिंग दोबारा कर दूं, ये मैं क्रॉस के लिए बताने जा रहा हूं आपको कि एक साइड तो मेरे पास यही है, ऑरेंज वाइट है, ऑरेंज है, ग्रीन वाइट है, ब्लू है, उसके बाद में ब्लू वाइट है, ग्रीन है और ब्राउन वाइट है और ब्राउन है। तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, उसके अंदर हम एक फॉर्मूला लगाते हैं जी थर्टीन ट्वेंटी सिक्स, मतलब फर्स्ट केबल को थर्ड से रिप्लेस कर दो, थर्ड को फर्स्ट से, बन गया क्रॉस। ग्रीन वाइट आ जाएगी जी हमारी इधर फर्स्ट नंबर के ऊपर और ऑरेंज वाइट आपकी आ जाएगी जी थर्ड नंबर पे। सिमिलरली सेकंड केबल को रिप्लेस कर दो सिक्स्थ के साथ, ग्रीन आ जाएगी यहां पे, ऑरेंज आ जाएगी यहां पे, बाकी सारी केबल एज इट इज रहेंगी। ब्लू होगी, ब्लू वाइट होगी, उसके बाद ऑरेंज है, ब्राउन वाइट होगी, ब्राउन हो गया। तो ये एक स्टैंडर्ड बनाया हुआ है केबल बनाने का। तो ये हम Cables के लिए यूज करते हैं जब हमें सेम डिवाइसेस आपस में जोड़ने हैं। तो ये हमारा केबल का लेक्चर था। Thank you so much.